फ्रेंड्स, अभी काफ़ी देखिए धूप हो रहा है, गर्मी बढ़ गई है और इसी में पौधों में देखिए ये फल भी लग रहे हैं। इसी के साथ साथ काफ़ी कलियाँ और फूल भी लग रहे हैं। सारे अमरूद के पौधे हैं या और भी fruits जो fruits के पौधे हैं या vegetables के पौधे हैं, जिसमें इसी टाइम growth भी होता है, इसी टाइम फल फूल भी लगते हैं। उसमें भी कितने flowers हैं जो इसी टाइम फ्लावरिंग होती है उसमें। और इसमें इन लोगों के पानी की भी रिक्वायरमेंट बढ़ गया है काफ़ी। तो थोड़ा काफ़ी तरह के हम लोग इसमें उपाय करते रहते हैं कि हमारे पौधों को ज़्यादा पानी भी हम लोगों को खर्च न करना पड़े और हमारे पौधे भी स्वस्थ और अच्छे बने रहें। देख रहे हैं फ्रेंड्स, हमारे गुड़हल में कितना अच्छा सब कलियाँ और फूल सब लग रहे हैं। अभी धूप में हमने ये video बनाया है। और ये सारे flowers के plants ऐसे हैं फ्रेंड्स कि इस टाइम भी फ्लावरिंग करते हैं और इस टाइम इनका देख रेख बहुत ज़रूरी हो जाता है कि कई बार हम लोग देखिए इसमें mulching करते हैं या फुहारे देते हैं या तरह तरह के खाद फर्टिलाइज़र की जो ठंडी खाद हो, ठंडी फर्टिलाइज़र हो, इसी में हम भी कुछ आप लोगों से एक टिप्स शेयर करेंगे फ्रेंड्स। जैसे हम पहले या इस टाइम भी जो है ये पत्तियों से mulching कर रहे थे और पर हवा इतना तेज़ चलती है कि ये, ये पत्तियाँ सब उड़ जाती हैं, सूखी हुई पत्तियाँ हैं। नीम की पत्तियाँ भी मंगाई थी हमने mulching के लिए, लेकिन इससे हमारा काम नहीं बना क्योंकि पूरे garden में फैल जाता था। तो इस तरह हमने कुछ एक मतलब अपने हिसाब से हमने एक आइडिया लगाया और घर के ही वेस्ट चीज़ से देखिए बोरियों से हमने इसमें mulching की और इतना अच्छा इसका रिजल्ट हमको मिला कि हमारे पौधे शाम तक काफ़ी मुरझा जाते थे। एक बार पानी डाल देते सुबह में, क्योंकि अभी धूप में कभी पानी पौधों में नहीं डालना चाहिए क्योंकि वो उल्टा रिएक्ट करता है पानी धूप में ज़्यादा डालने से। हो सके तो फुहारे मार सकते हैं थोड़ा ऊपर से, पाइप वगैरह की व्यवस्था है तो, और नहीं तो धूप में मिट्टी गर्म हो जाता है, उस टाइम पानी डालने से थोड़ा नुकसान होता है पौधों को। तो इस वजह से सुबह को सुबह और शाम को ही पानी डालना चाहिए। देखिए कैसे जब तक छोटे पौधे होते हैं या छोटी-छोटी फूल कलियां उसमें लगी होती हैं तब तक तो इतनी ज़रूरत नहीं होती है। जैसे फल बढ़ने लगते हैं फ्रेंड्स, वैसे ही इनके पानी का और ज़्यादा ज़रूरत बढ़ जाती है। और इसमें क्या होता है कि मिट्टी सूख जाता है और जब पानी डालते हैं तो धूप के कारण पानी सूख जाता है और हमारे पौधे शौक में जाने के डर रहता है पौधों को और ये फूल कलियां रुकना मुश्किल हो जाता है।
इसलिए हमने अपने पौधों में mulching किया है। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को भी अच्छा लगे तो आप लोग भी ज़रूर करके देखिएगा, उसे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। फ्री का है और वेस्ट चीज़ से किया है हमने, और हवा से भी कोई उड़ने का डर नहीं है इसको। और इस टाइम देखिए, इस टाइम भी ये सारे फूल कैसे खिल रहे हैं। और इन पत्तियों को, खैर पत्तियाँ बेकार नहीं होती हैं। देखिए पत्तियाँ बहुत कीमती हैं, इकट्ठा करके रखेंगे तो गमले में भी डाल देंगे या आ, या बहुत काम आता है, खाद वगैरह हम लोग बनाते हैं तो उसमें इतना नारियल का छिलका नहीं मिलता है, नारियल के छिलके से भी हम mulching कर सकते हैं, लेकिन नारियल का छिलका इतना उपलब्ध ही नहीं हो पाता है। होती हैं तो ये पत्तियाँ पर पत, मगर गमले में मिट्टी भरा हुआ हो, थोड़ा सा खाली हो तो फिर पत्तियों को उड़ने का डर रहता है हवा में। ये अमरूद हमने इसलिए बांध रखा है पन्नी में फ्रेंड्स कि ये बहुत बड़ा बड़ा साइज का होता है अमरूद, और ये अगर नहीं बांधेंगे इस तरह मोटी डालियों में तो बहुत पतली डालियों में लगा हुआ है, तो डालियाँ इसकी टूट जाती है। और इसी अमरूद के पौधे में देखिए कितनी कलियाँ सब और फूल लगे हुए हैं, और फिर इसमें अमरूद लग रहे हैं। ये ये बारहमासी अमरूद की तरह है, ये बारहों माह अमरूद इसमें लगते रहते हैं और बहुत बड़े बड़े साइज के होते हैं। ये जो कॉटन की बोरी फ्रेंड्स, जो चट्टी का बोरा भी कहते हैं इसको, ये
ये किसी भी शॉप पे, किराने के शॉप पे मिल जाता है बहुत आसानी से और घर पे भी पड़ा रहता है, हमारे पास भी पड़ा हुआ था फ्रेंड्स। तो देखिए ये जो कटिंग बचा हुआ है, हमने इसी से mulching किया है, जो बचा है वही है कटिंग उसका। और ये देखिए मीठी नीम का पौधा है, इसमें नए पत्ते निकल रहे हैं क्योंकि बीज हमने तोड़ दिया है तो वहाँ से नया growth शुरू हो रहा है। और इसी में छोटे-छोटे पौधे भी निकले हुए हैं। अपने हिसाब से इसको काट कर हम बड़े आसानी से छोटे पौधों को बचाते हुए और इस तरीके से पौधों को ढक देंगे हम गमले की मिट्टी को। देखिए नमी बना रहता है। सुबह आप पानी डाल दीजिए, इसके ऊपर से लिक्विड फर्टिलाइज़र वगैरह जो भी डालना है डाल सकते हैं ऊपर से इसके। और बढ़िया ये शाम तक नमी इसमें बनाए रखता है। पहले सुबह पानी डालती थी तो ये पौधे हमारे मुरझा जाते थे शाम तक, अब कोई दिक्कत नहीं होती है, ये बढ़िया नमी बनाए रखता है शाम तक और शाम तक पौधे नहीं मुरझाते हैं। हवा से उड़ने का भी इसे कोई डर नहीं है और पौधे भी सुरक्षित रहते हैं। देखिए तुलसी जी आ, हर शाम को ये मुरझा जाती थी तो दो दो बार पानी डालना पड़ता था, अब एक ही बार पानी डालते हैं और इतने बड़े बड़े पौधे बढ़िया आराम से शाम तक मुरझाते नहीं हैं और तरोताज़ा बने रहते हैं।